आप सभी का बहुत बहुत welcome है हमारे YouTube channel Om graphics में। तो फ्रेंड्स, आज के इस ट्यूटोरियल में हम बात करने वाले हैं कि अगर 100 फोटो या 1000 फोटो में अगर एक साथ फिल्टर लगाना हो तो किस तरीके से लगा सकते हैं। आपके पास मान के चलो 500 फोटो है और आप एल्बम डिजाइनर हो, तो बारी बारी से आप फोटो को लाते होंगे photoshop में, उसके बाद फिल्टर लगाते होंगे, उसके बाद सेव करते होंगे, फिर से दोबारा लाते होंगे फोटो को, फिर से फिल्टर लगाते होंगे, फिर से सेव करते हैं। अगर हम इसका एक सॉल्यूशन बता दें कि आप 1000 फोटो को एक साथ एक फोल्डर में रख के आप डायरेक्ट एक बार फिल्टर लगा दें, बारी बारी से फिल्टर उसमें लगते चला जाएगा, तो किस तरीके से उसका प्रोसेस होता है आज हम इस ट्यूटोरियल में आपको बताने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, हमारे चैनल पर अगर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए और photoshop में कुछ भी सीखना हो तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो चलिए देखते हैं किस तरीके से ये प्रोसेस है। तो ये मेरे पास photoshop cs3 है, ये किसी भी वर्जन में आप कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो जो फोटो का मेरा फोल्डर है, जैसे यहाँ पे मेरे डेस्कटॉप पे राम नाम का एक फोल्डर है और इसमें तकरीबन 60-70 फोटो है और इसमें हम एक साथ सारे फोटो में फिल्टर लगाने वाले हैं। तो किस तरीके से ये लगेगा, तो सबसे पहले तो आप कोई भी एक फोटो ले लीजिए उसका एक्शन बनाने के लिए। तो photoshop में हम एक फोटो उठा के यहाँ पे लेके आ गए, ये फोटो आ गया। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से विंडो में चले जाना है। विंडो में जाने के बाद यहाँ पे देखिए एक्शन का एक बटन दिया हुआ है, या फिर अल्ट एफ नाइन प्रेस कीजिएगा तो ये वाले ऑप्शन यहाँ पे खुल के आ जाएगा। तो इस तरीके का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे देखिएगा कि चार लाइन यहाँ पे दिख रहा है, यहाँ से आप क्लिक करोगे तो इतने सारे ऑप्शन यहाँ पे दिखेगा। तो यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ न्यू सेट पे आ जाइएगा। न्यू सेट पे आने के बाद ये नाम पूछेगा, तो यहाँ पे हम लिख दिए auto filter, auto filter zero one, ठीक है। यहाँ से आप ओके कर लीजिए। ये देखिए एक फोल्डर बन गया auto filter के नाम से। उसके बाद फिर से यहाँ पे क्लिक करेंगे और इस बार न्यू एक्शन पे हम क्लिक कर लेंगे। यहाँ पे न्यू एक्शन, न्यू एक्शन में भी नाम लिख दीजिए auto filter, auto filter zero one का नाम हम दे दिए। और यहाँ से पूछ रहा है फंक्शन की, मतलब आप किस बटन से आप सारे फोटो में फिल्टर लगाना चाहते हैं। तो आप यहाँ से F8 ले लीजिए, F7 ले लीजिए, वो आप पे डिपेंड करता है। तो हम यहाँ से F7 press करेंगे। F7 यहाँ पे क्लिक किए और उसके बाद यहाँ से रिकॉर्ड पे क्लिक कर दीजिएगा तो ये रेड हो जाएगा। ये मतलब एक्शन मेरा रिकॉर्ड हो रहा है। अब इसमें क्या करना है, फिल्टर में जाएंगे, इमेजेटिक्स में जाएंगे और यहाँ पे देखिए पोर्ट्रेचर नाम का है। अगर आप जो जो भी फिल्टर आप यूज कर रहे हैं वो वहाँ पे फिल्टर लगा लीजिएगा। जैसे हमने पोर्ट्रेचर यहाँ पे यूज करना है तो यहाँ पे पोर्ट्रेचर पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे अगर कुछ सेटिंग करना है तो आप कर लीजिए, यहाँ से आप ओके कर लीजिए। इसमें ये फोटो में फिल्टर ये ऑटोमेटिक लग जाएगा।
ये फोटो में फिल्टर लग चुका है। फोटो में फिल्टर लगने, लगने के बाद आप यहाँ से फाइल में जाएंगे, उसके बाद यहाँ से सेव पे क्लिक कर लेंगे, उसके बाद यहाँ ओके। ये फोटो फिल्टर होके आ गया है। अब यहाँ से हम इसको स्टॉप करेंगे, मतलब कि जो हम रिकॉर्ड कर रहे थे उसको स्टॉप कर देंगे। यहाँ से स्टॉप हो गया। अब इस फोटो का खेला खत्म हो गया, यहाँ से बंद कर दिए। ये ठीक है, इतना समझ गए होंगे। अब देखिए समझने वाली बात यहाँ पे क्या आता है कि अब इसके आगे क्या करेंगे कि जो सारे फोटो, जो मेरा फाइल में फोटो है सारे में फिल्टर कैसे लगेगा। अब इसका तो हम एक्शन बना लिए, उसके बाद आप यहाँ से फाइल में चले जाएंगे और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ ऑटोमेट, यहाँ पे ऑटोमेट लिखा हुआ है, उसके बाद यहाँ पे बैच लिखा हुआ है, B A T C H, batch पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे देखिए यहाँ सेट लिखा हुआ है, यहाँ एक्शन लिखा हुआ है। तो हम यहाँ से सेट पे क्लिक करेंगे और जीरो वन सेलेक्ट किए, यहाँ से फिर जीरो वन जो हम यहाँ पे नाम दिए थे उसको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। इसको हम सेलेक्ट कर लिए। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से चूज पे क्लिक कीजिए और जो आपको फोल्डर में फिल्टर लगाना है, मान के चलो कि राम नाम का हम एक फोल्डर बनाया है, उसमें मेरा एक हज़ार फोटो है और सारे में फिल्टर लगाना है। तो यहाँ राम नाम का हम फोल्डर डेस्कटॉप पे था और यहाँ से राम नाम का फोल्डर है, इसको ओके करेंगे। इसको ओके करने के बाद जैसे ही हम यहाँ पे ओके क्लिक करेंगे वो बारी बारी से फोटो हमारा यहाँ पे आएगा, फिल्टर होगा और सेव हो जाएगा। आप देखिए, हम कुछ देर आपको दिखाते हैं कि कितना आसान तरीके से आप फिल्टर लगा सकते हैं। एक फोटो में मेरा फिल्टर लग चुका, दूसरा फोटो ओपन हुआ, ये फोटो में फिल्टर लगा, फिर दूसरा आया। मतलब इस तरीके से आपको अब कोई भी बटन का प्रयोग नहीं करना है, बस सिर्फ इस पे प्ले कर दीजिए और आपका ऑटोमेटिक ये फिल्टर लगते चला जाएगा। अब देखिए हम इसका आउटपुट जो फोल्डर है, मतलब कि जहां ये सेव होके जा रहा है, आपको हम जूम करके इस फोटो को दिखाएंगे कि फिल्टर लगा है या नहीं। देखिए इस तरीके का इसमें फिल्टर लग गया। दूसरे वाले फोटो में देखिए, इस वाले फोटो में फिल्टर लग गया, आपको साफ तौर पे दिख रहा होगा। अब देखिए ये है कि फिल्टर लगते जा रहा है, देख सकते हैं हम photoshop में। अब ये फोटो पे आ गए, फिल्टर लगेगा, सेव होगा, फिल्टर लगेगा, सेव होगा। तो ये अगर आप कर लेते हैं तो काम आपका मतलब बहुत आसान हो जाएगा फिल्टर लगाने का। तो फ्रेंड्स आशा करते हैं ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि वीडियो ये कैसा लगा। हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए और photoshop में कुछ भी सीखना हो तो हमें कमेंट करें, हम उस टाइप का ट्यूटोरियल हम आपके सामने जरूर लेके आएंगे। तो आज तक के लिए इतना है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।